Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ग्रुप फाइव वैकेंसी की। जी हाँ, जैसा कि आप सभी को पता है, मध्य प्रदेश में पैरामेडिकल स्टाफ की जो वैकेंसी है वो ईएसबी से ग्रुप फाइव के रूप में निकाली जाती है। इसमें पैरामेडिकल स्टाफ की काफ़ी सारी पोस्टें रहती हैं। तो आप सभी को पता होगा 2024 के लिए ईएसबी ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया था, जिसमें ग्रुप फाइव की वैकेंसी को शामिल नहीं किया गया था। हालांकि इसके बाद एक और नोटिफिकेशन आया था ईएसबी के द्वारा, जिसमें बताया गया था कि जो कैलेंडर आया है उसमें भी संशोधन हो सकता है, तो उसमें ग्रुप फाइव की वैकेंसी को ऐड किया जा सकता है। तो इसी के <clears throat> द्वारा मध्य प्रदेश राजपत्र जारी किया गया है, जिसमें ग्रुप फाइव वैकेंसी से रिलेटेड यहाँ पे आपको एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, जिसमें ग्रुप फाइव में कौन-कौन सी पोस्टें आनी है, कितनी पोस्टें आनी है, सैलरी क्या रहेगी, इस सब पे हम आज बात करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जो जिला चिकित्सालय हैं और मेडिकल कॉलेजेस है वो मर्ज हो चुके हैं, तो उन्हीं के द्वारा यहाँ पे अब वैकेंसी सम्मिलित रूप से निकाली जाएगी। तो आप देखेंगे राजपत्र जारी किया गया है 30 अप्रैल 2024 को। इसमें आप देखेंगे लोक स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा विभाग, इन ये अब एक नाम साथ में लिया जाएगा। पहले चिकित्सा शिक्षा विभाग और लोक स्वास्थ्य विभाग अलग-अलग थे। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, संपूर्ण नियमों में शब्द चिकित्सा शिक्षा जहाँ भी आवे इसके स्थान पर लोक स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा स्थापित किए जावे। तो ये आप देख सकते हैं। नर्सिंग की भी यहाँ पर वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें रहेगी शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय नर्सिंग संवर्ग के लिए उप नर्सिंग अधीक्षक की दो पोस्टें रहेंगी, सहायक नर्सिंग अधीक्षक की तीन पोस्टें रहेंगी, मैट्रन की एक रहेगी, सीनियर नर्सिंग ऑफिसर की पचपन और नर्सिंग ऑफिसर की चार सौ चौंसठ पोस्टें रहेंगी। इस प्रकार टोटल पोस्टें 525 यहाँ पे निकलने वाली हैं नर्सिंग ऑफिसर्स की। इसके बाद हम बात करेंगे सह चिकित्सीय संवर्ग की, जो कि आपका पैरामेडिकल स्टाफ होता है, जिसमें फिजियोथेरेपिस्ट की बारह पोस्टें आएंगी, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की यहाँ पे छः वैकेंसी बताई जा रही है, सैलरी रहेगी बत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये। टेक्नीशियन की सेवेंटी नाइन पोस्ट रहेंगी, लेवल सात के तहत अट्ठाईस हज़ार सात सौ वेतन रहेगा। स्पीच थेरेपिस्ट की छः पोस्टें रहेंगी, फार्मासिस्ट ग्रेड की दो पोस्टें रहेंगी, ईसीजी टेक्नीशियन की चार पोस्टें, रेडियोग्राफर टेक्नीशियन की चार, एक्सरे टेक्नीशियन की चार पोस्टें रहेंगी, ईईजी टेक्नीशियन की एक, डायलिसिस टेक्नीशियन की दो, ऑडियोमेट्री टेक्नीशियन की एक, डेंटल टेक्नीशियन की चार पोस्टें रहेंगी, ओटी टेक्नीशियन की नौ पोस्टें रहेंगी, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की बारह पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है, वेतनमान रहेगा अट्ठाईस हज़ार सात सौ। ऑप्टोमेट्रिस्ट की बात करेंगे तो एक पोस्ट यहाँ पर रहेगी। प्रोस्थेटिक एवं एंड आर्थोटिक टेक्नीशियन की दो पोस्टें रहेंगी, लेवल सिक्स की ये पोस्ट है, पच्चीस हज़ार तीन सौ इसमें वेतनमान रहने वाला है। फार्मासिस्ट ग्रेड की दस पोस्टें रहेंगी, TB and chest disease health visitor की दो पोस्टें रहेंगी, टेक्नीशियन असिस्टेंट की एक सौ सोलह पोस्टें रहेंगी, ड्रेसर ग्रेड वन की दस पोस्टें रहेंगी, सैलरी रहेगी उन्नीस हज़ार पाँच सौ। डार्क रूम असिस्टेंट की चार पोस्टें रहेंगी, डार्क रूम अटेंडेंट की भी चार पोस्टें रहेंगी, लैब अटेंडेंट की एक सौ उनतीस पोस्टें रहेंगी, साथ ही डिसेक्शन हॉल अटेंडेंट की चौबीस पोस्टें यहाँ पर रहने वाली हैं, जिसमें आपका वेतनमान पंद्रह हज़ार पाँच सौ लेवल वन के तहत यहाँ पर रहने वाला है। इस प्रकार से टोटल जो पैरामेडिकल संवर्ग की वैकेंसी है वो चार सौ अड़तालीस पोस्टें आ सकती हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें काफ़ी सारी पोस्टें हैं वो ट्वेल्थ पास आउट कैंडिडेट के लिए भी रहने वाली हैं, जिसमें हम आगे देखेंगे कि क्या क्वालिफिकेशन आपसे मांगी जा रही है। कुछ एम इसमें गैर शैक्षणिक संवर्ग की भी पोस्ट रहेंगी, ये आप देख सकते हैं, जिसमें अस्पताल प्रबंधक, सहायक प्रबंधक, उप रजिस्ट्रार, मेडिकल सोशल वर्कर, सहायक सांख्यिकी अधिकारी, biomedical engineer, psychiatric social worker, लेखापाल, स्टेनोग्राफर, सहायक ग्रेड वन, लाइब्रेरियन, सहायक grade two, store keeper, coding clerk, health educator, assistant librarian, social worker, cataloguer, documentalist, receptionist cum clerk, सहायक ग्रेड थ्री और साइक्रेटिक सोशल वर्कर। इस प्रकार से 406 पोस्टें ये रह सकती हैं। इसके बाद आप देखेंगे तो लाइब्रेरी अटेंडेंट, ये चतुर्थ श्रेणी की जो पोस्टें हैं उनका यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है। इसमें 15,500 आपका लेवल वन के तहत वेतनमान रहेगा और लाइब्रेरी अटेंडेंट की 20 पोस्टें यहाँ पे रहेंगी, जिसमें आपका 18,000 वेतनमान रहने वाला है। इसके बाद आउटसोर्स कर्मी की भी यहाँ पे भर्ती रहेगी, जिसमें आप देख सकते हैं 160 पोस्ट है स्वीपर की, वार्ड बॉय की 109 है, सुरक्षा गार्ड की 120 है, कंप्यूटर ऑपरेटर, दर्जी, कारीगर, ये सब पोस्ट इसमें रहने वाली हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप देखेंगे और भी डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है। पहले हम फ्रेंड्स इनका क्वालिफिकेशन देख लेते हैं कि आपसे क्या यहाँ पे शैक्षणिक अर्हता मांगी जा रही है। सबसे पहले अस्पताल प्रबंधक का दिया हुआ है। इसके बाद ये जो गैर शैक्षणिक संवर्ग की हैं उनका सारा डिटेल्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा कि आपसे कौन सा यहाँ पे क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, कौन सी पोस्ट के लिए, तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं। अगर इस पीडीएफ को आपको चाहिए तो आप Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो भी आप पैरामेडिकल पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उसमें आपको डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए उसी फील्ड से, और बाकी जो ट्वेल्थ पास आउट के कैंडिडेट के लिए पोस्टें हैं वो है आपकी ड्रेसर ग्रेड वन हो गई, डार्क रूम असिस्टेंट हो गई, dark room attendant, lab attendant और डिसेक्शन हॉल अटेंडेंट। मतलब काफ़ी कुछ पोस्टें रहने वाली हैं जो लेवल वन और लेवल टू के तहत जिनका वेतनमान रहता है वो सारी पोस्टें ट्वेल्थ पास आउट कैंडिडेट के लिए रहेंगी, जिसमें आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ट्वेल्थ में होना चाहिए। आपका एग्जाम होगा एएसबी से, उसी के द्वारा ये वैकेंसी निकाली जाती है। फिलहाल फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर आपको ग्रुप फाइव वैकेंसी से रिलेटेड और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.